Hey guys welcome back to my channel. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज मैं वीडियो मतलब बिग बॉस के ऊपर रिलेटेड के वीडियो बना रही हूँ। और आज का जो एपिसोड था ना, बहुत ही अच्छा था। मतलब दिल गार्डन गार्डन हो गया था। मतलब इतना मतलब जो सीज़न थ्री का जो अब तक का जो एपिसोड है ना तो आज का एपिसोड बहुत देखने वाला चीज़ है। अगर आप लोग देखे नहीं हो तो अभी जाइए जियो सिनेमा में आप आज का एपिसोड देखिए। मतलब सच में गाइस कि मतलब वीकेंड का वार में कभी भी Armaan मलिक या Kritika को या कभी रणवीर को कभी भी क्वेश्चंस नहीं पूछते थे। और आज जो मीडिया वालों ने जो किए ना, ताली बजाना चाहिए था। मतलब पूरा दिल गार्डन हो गया। क्या क्वेश्चंस था, क्या क्वेश्चंस Armaan का तो मतलब चेहरा ही बदल गया उसका। सच में, जहाँ उसने बोला कि मैं दो बीवी को रख सकता हूँ तो मीडिया वाले ने कहा कि वो रखने वाली चीज़ नहीं है। अरे भाई, पत्नी है आपकी, आप रखोगे क्या? <laughs> अरे आप आप शुक्र मनाइए कि आपके साथ वो दो रह रही है, ठीक है? तो ये चीज़ ना कभी बोलना मत, अगर कोई भी हो कभी बोलना मत। एक तो चीज़ तो आप तो दो दो बीबी रखे हो, वो तो अच्छी बात भी नहीं है। पता नहीं भगवान आपको बुद्धि दे। तो आज का एपिसोड बहुत ही अच्छा था, मतलब इतना अच्छा था। रणवीर को भी बहुत सा मतलब क्वेश्चंस पूछ कर मीडिया वाले ने मतलब इतना अच्छा कि पूछो मत। तो गाइस अगर आप अगर ये एपिसोड देखे नहीं हो तो आप जियो सिनेमा में जाइए और ये एपिसोड देखिए, फुल वॉच कीजिए, जो कि मैं अभी देखी हूँ। और Kritika को तो <laughs> डायन के साथ सम्मान किए है और उसका तो मुंह और कुछ नहीं बोल पा रही है। और इन लोग जो मलिक फैमिली जो गेम खेल रहे हैं ना, कि जैसे कि अभी पायल बाहर निकल के वो बोल रही है कि अभी मैं अपने पति को डिवोर्स दे दूँगी, हम तीनों अलग रहेंगे, ये सब ना व्यूज़ कलेक्ट करने के लिए ये सब कर रहे हैं और कुछ नहीं। अगर अलग होना होता ना तो वो कब की हो जाती, और अभी तो वो हो भी नहीं पाएगी, क्योंकि ना इस ना अभी ना पैसा बोलता है, ठीक है, अभी वो अलग होगी तो कुछ फ़ायदा नहीं है। तो प्लीज़ ये सब ना ऑडियंस के साथ आप गेम मत खेलिए, अच्छा नहीं लगता है। तो गाइज़ और एक चीज़ बोलना चाहती हूँ, अगर आप लोग बिग बॉस देखते हो ना, जो डिज़र्व है ना उनको आप वोट दीजिए ना। मतलब गाइस विशाल, शिवानी ये सब चले गए ना, मतलब अच्छा नहीं लगा। Armaan जैसे इंसान, पता नहीं वोटिंग का क्या हो रहा है, लगता है बिग बॉस अपना गेम खेल रहे। तो छोड़िए गाइस, आपको क्या लगा आज का एपिसोड, आपको कैसा लगा ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। और भाई जीतेगा या कौन जीतेगा पता नहीं, लेकिन Armaan मलिक ना जीते भाई, ना ही वो Kritika जीते। तो गाइस वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.